हेलो रादे रादे गुड मॉनिंग कैसे हो आप सुभी आसा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और आज है रवीबार तो आज हम बहुत ही प्रसिद्ध वाले मंदिर में जा रहे हैं आप सब को भी लेकर चलेंगे सावन का महीना चल रहा है कहीं भी किसी भी मंदिर में जाना मेरा हुआ ही नहीं वस घर में पूजा पार्ट हो जाती है पास में ही एक मंदिर है वहाँ पर चले जाती हूँ लेकिन घर से बाहर किसी प्रसिद्ध मंदिर पर जो है ना जाना नहीं हुआ लेकिन आज हम लोग जा रहे हैं तो घर के जो रेगुलर काम होते ना उनसे फिरी कि रख देते हैं तो वस उनके काम में ही जो इना मैं लगी हूँ कभी-कभी मुझे बड़ी चिचड़ा हाट हो जाती है कि मतलब यार मतलब हम अखेले क्या क्या काम करें लेकिन क्या कर सकते हैं यही जिन्दगी होती है इसी तरह से चलती है तो चलिए चलते हैं मंदिर के दर् बहुत जाना दूर है तो एक से सबागंडा हमको आराम से लग जाता है लेकिन सबसे अच्छी बात मुझे लगी प्रभू की ऐसी किरपा रही कि बहुत अच्छा मौसम था काफी अच्छा जो है ना लग रहा था अगर मौसम खराब होता तो बहुत परिशान हो जाते क्यों पुराचीन मंदिर है पंडिजी बताते हैं मुझे तो खैर जाना जानकारी नहीं है यहां के मंदिर की कि यह मंदिर जो है ना हिटलर के जमाने का है किसी जिंदन है जो है इसको बनबाया था काफ इस मंदिर को जब आप देखोगे तो इसकी सिखर को जब देखोगे तो बह यहां पर सद्दालूओं की भीड देखिए, काफी सारे लोग तो नंगे पैर दर्सन करने के लिए जा रहे थे, छोटे-छोटे बच्चों को मैंने देखा, कि नंगे पैर आस्ता से जा रहे हैं, तो आस्ता और स्रधा बहुत बड़ी बात होती है, जहां स्रधा होती है, वहा पर देखिए, मंदिर के पास ही पहुशने वाले हैं, मंदिर के पास बहुत भीड होने वाली है, तो मैं यहीं से आपको सिकर दिखा रही हूँ, देखिए, बहुत पुराना सिकर है, सामने ही आपको मंदिर के दर्सन हो रहे होंगे, तो यहां आज बहुत जाना भीड़ है क्योंकि यहां पर पार्ट वगेरा चल रहे हैं 108 पंड़े पार्ट में बैठे हुए हैं तो भागवत का पार्ट चल रहा है भागवत भी होती है और यग भी यहां पर हो रही है तो बहुत आस पास के जतने भी गाओं के लोग हैं सबी लोग यहां पर डेली आते हैं बहुत जाना भीड़ती मुझे तो अंदाजा भी नहीं था कि इस तरह की भीड़ हाई हमने मंदिर में ही दरसन किये मेरी बहुत इच्छा थी कि सबसे पहले प्राची जो सिबलिंग है यहां पर उनके दरसन किये जाए इनका तो मन नहीं था क्योंकि बहुत जाना वाली बीड़ थी धक्का मुकी वाली बीड़ मैंने तो सालों बाद इस धक्का मुकी वाले बीड़ में दरसन किये क्यों कि मैं उस जगे बहुत कम जाती हूँ जहां पर जाना ढगा मुक्य होती है बहुत परिशान हो जाते हैं हम लोग तो उस जगे में बहुत कम जाना मेरा होता है लेकिन आज मैं पहुँच गई हूँ और इस भीड को देखकर मुझे लग नहीं रहाता कि दर्सन हो लेकिन भगवान के जब मैंने दर्सन किये अच्छे से नंदी देव के कान में कुछ अपनी मनो कामना बूली ना तो सब बूल बाल गई तो यह देखिए नंदी जी है आपको भी पूरे दर्सन कराऊंगी आप भी दर्सन कीजिए हमारे वीडियो के तहर तो वस यहाँ पर स सबसे पहले नंदी के पास जो ना दर्सन किये चाते हैं इनके दाहीने कान में जो है आप अपनी कोई भी मनो कामना हो वो आप बोल सकते हैं तो सबी लोग इस तरह से कर रहे थे सबी ने अपनी मनो कामना बोली उसके बाद हम गए जो है ना भगवान शिबलिंग के दर्सन क करने आये हैं आप सब भी दर्सन कर लीजिए नमस्य वाय तो बहुत जाना वाली भीड़ती एक बेल पत्र यहीं से उठा कर जो है ना मैंने उन पर अर्पित कर दिया जब आपके पास कुछ भी ना हो तो भगवान से ही बेल पत्र लेकर जो है ना उन पर अर्पित कर देना चा होंगी कहीं भी जाओ थोड़ा बहुत दान्पुन जरूर कर कर आओ ऐसा नहीं कहरे हीं कि बहुत सारा करना है अपनी इस्तती Christy के अनुसार दानपुन कर के आईए यही जो है ना आपके साथ जाने वाला है यही आपके कर्मों को भागवत पढ़ रहे थी जो को भागवत मतलब बड़े enjoy के साथ पढ़ रहे थे उसके एक एक बचन को खुझ अनुभब कर रहे थे तो अपने हाथों को हिलाते हुए बहुत मतलब इनका जो पढ़ने का तरीका था मुझे सच में बहुत पसंद आया पढ़ तो सभी रहे थे लेकिन इतने गुस्तों मटर गस्ती में लगे हुए थे लेकिन पूझा पार्ट में लगा होता है उसका ध्यान इधर से उधर नहीं बटकता आप इस वीडियो को ध्या अगबत पही ध्यान है और काफी सारे लोगों का इधर उधर ध्यान है तो वह चीजें अलग से दिखने लगती है समझ में आ जाती है लेकिन गलत बात है जो भी ऐसा करते हैं बहुत जाना गलत है यह बात जो है ना मैं जान पूछ कर बोल रही हूं मुझे मतलब लगता है जो चीज गलत लगती है वो सच में गलत है तो उसके बारे में हमें जरूर बोलना चाहिए पूजा पाठ है ध्यान से जो है ना करना चाहिए आप इंसानों से बस सकते हो लेकिन उस ईसवर से जो है आपको कोई नहीं बचा सकता बाकी सब आपकी इच्छा है हम पर जो दान therapy ने पना बना उर दानपुन घंपने सरद्धा के अनुसार की आपने बच्चे से दानपुन से करवाया क्यशं ग्यूला रजार अपके प्रारब्द को फूर दान पूर आपके प्रारभद कोimagin है तो स्रद्धा के दानपुन होता है तो यहां पर हम लोग आ गये थे 2021 साला म में सभी देवताओं का निबास स्तान होता है तो मैं आप इस तार से आपको नहीं बता पाऊंगे क्योंकि वीडियो बहुत जाना लंबा हो जाएगा सभी के अलग अलग दौार होते हैं सभी के अलग अलग खंबे होते हैं जैसे कि मैं तोड़ा बहुत आपको दिखा दूँगे यहाँ पर यह देखिए यह ब्रह्मा लिखा हुआ है यहाँ पर यहाँ पर दिखागे दगाद सभी के अलग गाते हैंória होते हैं सभी के अलग एंगे सभी के अलग मिखा दूटरी मिखा दूटरी सीरे रैत करें अलग ब्रह figur opens clean पूजा कराने वाले आचार होते हैं वही प्रवेस करते हैं यहां देखिए यह सामने नागराज का खंबा बना हुआ हुआ तो सब के अलग-अलग खंबे होते हैं तो इतनी जानकारी मुझे बहुत जाना नहीं है तो ही जानकारी मैं यहां पर आपको दे रही हूं तो यहां पर जो है ना पांसाथ परकमा आप जरूर कीजिए जहां पर आप कहीं भी रहते हों कहीं भी आपके आसपास अगर इस तरह की यग होती है तो इसकी परकमा का विसेस महतुर रहता है आप प्रुख जरूर चलिए अब घर को चलने की तयारी में है क्योंकि जो बदल है वो बहुत तेज हो रहा है तो अब बारिस होने वाली है अगर बारिस हो गई तो यहां भीड बहुत जाना हो रही है तो फिर बहुत जाना दिक्कत हो जाएगी दूसरी बात ये भी थी कि इनका अपना पार्ट भी है तो घर जाकर बहुत सारे काम भी करने हैं मुझे बहुत सारे काम करने हैं इनको अपनी पूजा पार्ट करनी है तो टाइम पर अपने घर पहुंच जाएं तो यही सही रहता है इन्होंने मुझे पूरे यगे के बारे में बताया कि क्या क्या रहता है यग में क्या क्या नहीं रहता है क्योंकि इनको बहुत जना जानकारी है पूचा पार्ट से जुड़े हुएं मैं इतना नहीं जुड़ी हुई है इतनी जगे जाना मेरा बहुत कम होता है जब भी जाती हूँ आप लोगों को साथ में लेका जाती हूँ आपको भी इस चीज़े दिखाती हूँ तो यह यग साला है इसमें रोज यग होती है इसके बाद दुपहर के समय यहां पर भागवत होती है तो बस सभी लोग भागवत सुनने आ रहे हैं बहुत ज़ना भीड इस समय बढ़ने लगे थी काफी सारी मात्रा में लोग एकटे होने लगे थे तो आज जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे हो कि गाड़ियां आती चली जारी है एक तो आज रविवार है रविवार के दिन सबकी छुटी होती है तो इस समय लोग सोचते हैं जलते हैंदरसन करते हैं यह तो झाल घर चलते हैं क्योंकि बहुत तेज वाली बारिस का मौसम हो रहा था नहीं चल खुझा हो रहा हुएं क्योंकि इनके अलसलacje थी तो इनका तो बिल्कुल भी मन नहीं था है आपसे जाने का लेकिन इनको जाकर फूचा पाट करनी थी अपना काम बगरा भी करना था तो बस हम लोग निकल पड़ें यहां से लेकिन रास्ते में इतनी जाना तेज वाली बारिस हुई ना कि हमें रास्ते में थोड़ा सा रुकना पड़ा कि बल पांच मिनट ही रुके उसके बाद बारिस बंद हो गई उसके बाद फिर अपने घर के लिए निकल पड़े और इतने सारे लोग जो है ना देखिए लगातार आते चले जा रहे हैं आते चले जा रहे हैं तो बहुत सारी भीड इखटी हो रही थी लेकिन छोटे छोटे बच्चों को आप बलकुल परिशान मत कीजिएगा अगर आपके छोटे बच्चे हैं आप घर पर रहिए तो देखिए कितने गोदी वाले बच्चे थे जो की पानी में भीग रहे थे तो इस तरह से आप बच्चों को परिशान मत कीजिएगा कि बहुत सारे लोगों को मैंने देखा गोदी में बाइक पर बच्चों को लेकर जा रहे हैं तो बच्चे इसमें बीमार पढ़ सकते हैं आप घर में पूजा पाट किजिए इस तरह से बच्चों को परिशान मत कीजेगा अगर आपके बच्चे बीमार हो गए तो आप यहां पर जो दर्सन किये हैं वहां जाकर आपको मतलब बच्चों से परिशान हो जाओगे तो इस चीज को थोड़ा सा देखें इस्तती और परिस्तती के अन